Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today our topic of study is leaves, uh, morphological characters of leaves और साथ में इसकी टाइप्स या इसकी मॉडिफिकेशंस जो हैं वो सारा कुछ जो है हम इस चैप्टर में जो है वो स्टडी करेंगे। तो Leaves जो हैं ये होते क्या हैं? ग्रीन कलर में होते हैं, फ्लैटेंड होते हैं और उसके अलावा जो है ये स्टेम पे या ब्रांचेस पे जो है अराइज होते हैं। आ, ये जो है मोस्ट ऑफ the time जो है वो नोड्स से ही ओरिजिनेट होते हैं। आ, और इनके जो है वो एक्सिल में बड्स मौजूद होती हैं। बड्स जो हैं वो क्या करती हैं? Let's suppose ये लीफ जो है वो आ, पुराना हो गया है, ओल्डर होके ये गिर गया है या आ, तो यही इसी के एक्सिल में से जो है ना जो बड है वो नया लीफ जो है उसकी ग्रोथ कर देगा। लीफ जो है ये फ्लैटेंड होता है, आपको पता है इसका वॉल्यूम बहुत कम होता है, यानी मोटाई कम है और ये फैलाव में ज़्यादा है, सॉरी वॉल्यूम ज़्यादा होता है इसका, तो यानी कि फैलाव में ज़्यादा है। तो क्या है कि ये सरफेस एरिया बढ़ा देता है फोटोसिंथेसिस के लिए, यानी सनलाइट अब्जॉर्ब करने के लिए ये ज़्यादा सरफेस एरिया इसका बढ़ जाता है। तो इसी के थ्रू जो है ट्रांसपायरेशन होती है और इसी के थ्रू जो है वो आ, आपके जो प्लांट्स के Leaves हैं वो एक्सचेंज करते हैं गैसेस का। ये एक लीफ का स्ट्रक्चर दिया हुआ है और ये इसके कुछ पार्ट्स हैं। ये स्टेम है, लीफ बेस है, स्टिप्यूल है, पेट्यूल है, दरमियान में ये मिड रिब है। विनेशन कौन सी है? रेटिकुलेट है, ये आप लोग बताएं मुझे। इसके बाद जो है ये मिड रिब है, ये मार्जिन है लीफ का, एपेक्स, वेन्स हैं, लेमिना जो है वो लीफ का ये ग्रीन वाला पोर्शन होता है। वेन्स की साइड पे जो है कह लें कि जो वेन्स के अंदर जो ग्रीन कलर का कह लें कि शीट सी लगी हुई है वो सारी की सारी जो है वो लेमिना होगा। और वेनलेट्स यानी कि छोटी छोटी वेन्स के आगे जो मज़ीद ब्रांचेस निकल रही हैं वो। लीफ के पार्ट्स कौन कौन से होंगे? लीफ ब्लेड या लीफ लेमिना, ये जो है ये एक्सपेंडेड पोर्शन होता है ग्रीन वाला, जो कि कह लें कि नेट के साथ जो है वो जो बाकी का ग्रीन वाला पोर्शन है जो शीट सी है वो लीफ लेमिना है।
पेट्यूल, ये भी मैंने आपको बताया। लीफ बेस जो है वो क्या होती है, जिसके थ्रू जो है स्टेम के साथ लीफ अटैच्ड होता है। Chief type of leaves foliage leaf होता है, यानी कि लीफी टाइप ग्रीन कलर में जो है वो जो फोटोसिंथेसिस करता है वो फॉलिएज लीफ है। कॉटिलेडनरी लीफ, ये वो लीफ होते हैं जो कि आप लोगों ने देखा होगा कि जब सीड ग्रो करता है ना, यूँ सीड में से जो है वो एम्ब्रियो निकलता है, तो उसके दो Leaves जो हैं वो इस तरह के एक होते हैं और फिर उसमें से जो Leaves निकलते हैं वो ज़रा डिफरेंट टाइप के होते हैं। पहले ये जो दो Leaves होते हैं ना ये एक जैसे होते हैं, ये कॉटिलेडनरी Leaves होते हैं जो कि एम्ब्रियो का पार्ट होते हैं और ये इस फोटोसिंथेसिस में हेल्प करते हैं जब तक जो है इसके एक्सिल में से मज़ीद उस प्लांट के Leaves जो हैं वो नहीं ग्रो करते। इसके अलावा जो है इसमें रिजर्व फूड मटेरियल भी होता है, ठीक है। स्केली Leaves, जैसे कि आप लोगों ने पढ़ा है बल्ब, कॉर्म जो है या राइजोम, इसके अंदर जो है जो Leaves होते हैं वो स्केली Leaves होते हैं, जैसे कि गार्लिक के Leaves हैं वो स्केली Leaves हैं। ब्रैकेट या ब्रैक्ट्यूल्स, ये मैंने आपको पहले भी बताया था कि लीफ जो है ना ये फ्लावर के एक्सिल में जो है वो जो Leaves होते हैं वो होते हैं ब्रैकेट्स। और फिर कई बार ऐसा होता है कि लीफ फ्लावर के जो स्टॉक होता है, स्टॉक मतलब डंडी जो है ना उसकी, उसके साथ जो एक या दो Leaves होते हैं वो ब्रैक्ट्यूल्स कहलाते हैं, जो कि प्लांट ब्रैकेट या ब्रैक्ट्यूल्स जो है इनका काम होता है फ्लावर को जो है वो प्रोटेक्ट करना, ठीक है। यानी जब बड फॉर्म में होता है तो इन्होंने कवर किया होता है उसे, तो बाद में भी जो है खुलते हैं और उनमें से बड निकलती है और वो फ्लावर जो है वो बनता है। अच्छा, फ्लावर जो है वो होता है मॉडिफाइड शूट, यानी एवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से मॉडिफाइड शूट है। इसी तरह से फ्लोरल Leaves हैं। फ्लोरल Leaves जो है वो कौन से होंगे? सेपल्स, पेटल्स, यानी कैलेक्स, कोरोला, तो एंड्रोशियम, गाइनोशियम। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि शूट की ही मॉडिफिकेशन है फ्लावर, तो शूट में क्या क्या आ जाता है? स्टेम एंड Leaves, यानी कि उन्हीं की मॉडिफिकेशन से जो है वो आ, जो है फ्लावर बनता है। स्टिप्यूल्स, स्टिप्यूल्स हमने इससे पहले भी डिस्कस किया है कि स्टिप्यूल्स क्या होते हैं। ये बेस में जो है ना यहाँ पे शीट सी होती है जो कि लीफ की यहाँ पे ये जो है जहाँ से जो है लीफ बेस है वहाँ से छोटी छोटी से जो आउटग्रोथ्स होती हैं जो कि स्टिप्यूल कहलाती हैं।
ठीक है, ये परसिस्टेंट हो सकती हैं, डेसिडियस हो सकती हैं। परसिस्टेंट जो हैं वो आ, कौन सी होंगी, जो कि समझें कि लीफ के निकलने के बाद जो है या अनफोल्ड होने के बाद भी जो है वो ज़िंदा रहती हैं, वो हैं परसिस्टेंट या रहती हैं। डेसिडियस वो होती हैं जो कि लीफ जब निकल आता है तो वो गिर जाती हैं। ठीक है, इसी तरह से अगर स्टिप्यूल्स मौजूद हैं तो ये स्टिप्यूलेट प्लांट है, अगर स्टिप्यूल्स नहीं मौजूद तो ये लीफ जो है इसे आप एक्सटिप्यूलेट बोलेंगे। ठीक है, आगे स्टिप्यूल्स की कुछ टाइप्स हैं। कुछ होते हैं स्केली स्टिप्यूल्स जो कि स्मॉल होते हैं, मेम्ब्रेनियस होते हैं, स्केल टाइप होते हैं जो कि प्रोटेक्ट करते हैं बर्ड्स को। बर्ड के साथ जो है ज़रा पॉइंटेड सा कह लें कि ग्रीन ही कलर में मेम्ब्रेनियस सा जो है ना, यानी चुभने वाला सा होगा, जैसे कि पीपल में होता है। ठीक है, ये प्रोटेक्ट कर रहा है बर्ड को। इसी तरह से लीफी स्टिप्यूल्स होंगे जो कि लार्ज होंगे, ग्रीन होंगे, एडिबल हो सकते हैं। ये जो है ये हो सकता है कि ऐसा लगे कि ये लीफ लाइक है, जैसा कि पी प्लांट जो है उसका टेंड्रिल होता है। ठीक है, इसी तरह से फ्री लेटरल स्टिप्यूल हैं जो कि छोटे से होंगे, ग्रीन कलर में, freely at the base of the petiole. ये कॉटन के प्लांट में होते हैं। एडनेट स्टिप्यूल्स, ये मैंने पहले भी आपको बताया है कि विंग लाइक स्ट्रक्चर्स जैसे कि रोज़ में होता है, रोज़ में एक शीट सी होती है, ये देखें यहाँ पे ये विंग सा बनाते हैं दो जो है ये यहाँ पे लीफ की बेस में जो है ना इस तरह एक शीट सी बनाते हैं, फ्लैटेंड सी, जिसे विंग बोलते हैं, और ये रोज़ में बहुत वाज़े तौर पे पाया जाता है। इंटरपेट्यूलर स्टिप्यूल यानी कि पेट्यूल के दरमियान में, यहाँ से लीफ आ रहा है, ये लीफ बना, ये पेट्यूल है, यहाँ पेट्यूल के दरमियान से जो स्टिप्यूल्स आ रहे हैं, यानी कि ये स्टेम है ना, यहाँ से नहीं आ रहे, ये दरमियान से पेट्यूल के जो आ रहे हैं, ये इंटरपेट्यूलर Leaves जो है स्टिप्यूल्स हैं।